हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं शेयर कर रही हूं आप लोगों के साथ छोले कुलचे बनाने का सीक्रेट तरीका। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त फूले फूले कुलचे बनेंगे, वो भी हम गेहूं के आटे से बनाएंगे और उसके साथ में बहुत ही टेस्टी से छोले की रेसिपी, बहुत ही आसान रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आप फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। बाहर का आप खाना बिल्कुल भूल जाओगे, घर में फ्रेशली आप इसे बना सकते हो। तो देर नहीं करते हैं, रेसिपी शुरू करते हैं। तो स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Desi Kitchen में और मैं हूं ममता। तो यहाँ पे मैंने मटर लिए है, तो आज हम मटर के छोले बनाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मटर को मैंने ओवरनाइट के लिए सोक करके रख दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, प्रेशर कुकर में हम इसे डाल देंगे और अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी हमें इतना ही डालना है ताकि जो मटर हैं अच्छे से फ्लोट होने लगे, डूब जाने चाहिए। बस हमें उतना ही इसमें पानी डाल डालना है। तो आप देख सकते हो मैंने इतना पानी इसमें ऐड कर दिया है और हम इसमें कोई भी मसाले वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। इसे हम एक विसल आने तक हम इसे कुक करेंगे। कुलचे बनाने के लिए हम यहाँ पे मैंने तीन कप गेहूं का आटा लिया है। आप यहाँ पे आधा गेहूं का आटा, आधा आप यहाँ पे मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक चम्मच पिसी हुई चीनी, एक चम्मच हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और एक चम्मच ही मैंने यहाँ पे बेकिंग पाउडर लिया है, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। और वन फोर्थ चम्मच मैंने यहाँ पे बेकिंग सोडा लिया। सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसमें हम दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल ऐड कर दिया है। ये अनफ्लेवर्ड ऑयल है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे साइड में रखते हैं। यहाँ पे एक कप के करीब मैंने दूध लिया है, ये नॉर्मल दूध है वो मैंने ले लिया है। अगर आप फुल फैट मिल्क है तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे मैंने आधा कटोरी करीब दही लिया है। तो दूध और दही को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और दूध और दही दोनों हमारा रूम टेम्परेचर पर ही होना चाहिए। मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमने आटा में ऑयल डाल के रखा था उसे हम क्या करेंगे, पहले हाथ से बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा जो ऑयल है वो आटे में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है रगड़ते हुए। उसके बाद हमने जो दूध और दही का मिक्सचर बना के रखा है उसके साथ हम इस यहाँ पे एकदम सॉफ्ट सा डो लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाऊंगी और यहाँ पे एक सॉफ्ट सा हमें डो लगाना है। तो जितना दूध और दही का मिक्सचर था तो वो ख़त्म हो गया, अब हमने सारा ऐड कर दिया। अब अगर आपको यूज़ करने की ज़रूरत है तो आप यहाँ पे गर्म पानी का यूज़ कर सकते हो। हल्का गुनगुना आप पानी यहाँ पे लेकर आप इसे डो बना सकते हो। या फिर फ्रेंड्स अगर दूध और दही अगर आप और भी ऐड करना चाहते हो, उसी से पूरा आटा लगाना चाहते हो तो वो भी आप इसमें लगा सकते हो। उसके बाद आप देख सकते हो बहुत अच्छा सा सॉफ्ट सा डो लग गया है। तो अब हम इसे क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर हम अच्छे से लगा लगा देंगे और इस आटे को हमें कम से कम एक से दो घंटे के लिए हमें इसे रेस्ट पे रखना है। तो मैं इसे रेस्ट पे रखती हूँ, तब तक हम अपने हम यहाँ पे अपने मटर को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने बस एक विसल ही लगाया है। तो इस तरह से हमारा ये मटर बहुत अच्छे से कुक हो गया है।
अब हम क्या करेंगे, इसे हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए एक यहाँ पे मैंने बड़ी सी कढ़ाई ली है, उसमें मैंने तीन से चार चम्मच मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। तो फ्रेंड्स, सरसों का तेल में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, आप सरसों के तेल में बनाएं। उसके बाद एक चम्मच मैंने जीरा ऐड कर दिया। थोड़े से मैंने खड़े मसालों में यहाँ पे बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग लिया है, वो डाल देंगे। अदरक कटा हुआ मैंने ऐड किया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा बिल्कुल बारीक कट करके यूज़ किया है मैंने। उसके बाद लहसुन की कली को सात से आठ लहसुन की कली को मैंने इसमें बारीक चॉप करके ही यूज़ किया है। आप यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद एक बड़ा साइज़ का प्याज था वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी, दो बे लीव्स को ऐड कर दूंगी और ग्रीन चिली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद हम इसे अच्छा गोल्डन होने तक हम इन फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे प्याज हमारा थोड़ा सा गोल्डन हो गया है। अब इसे हमें बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है। अब इसमें थोड़े से ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैं किस किचन किंग मसाला और एक चम्मच छोले मसाला, आधा चम्मच गरम मसाला। बस यही सब मसाले हम डाल देंगे। ये बेसिक मसाले हैं फ्रेंड्स, आप इस तरह से डालकर और थोड़े देर के लिए हम ये इसे थोड़े से के पका लेना है। हमारे मसाले जले नहीं, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दिया है और इसके साथ हम इसे कुक कर लेंगे। तो ये देखिए ऑयल बिल्कुल ऊपर तक आने लगा है, मीन्स ये हमारा जो मसाला है बहुत अच्छे से पक गया है। एक टमाटर को मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगी और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे अमचूर पाउडर लिया है, इसे हम ऐड कर देंगे और इसके बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। टमाटर हमारे जल्दी से गल जाएं, कुक हो जाएं, इसलिए मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक यहाँ पे ऐड कर दिया है और इसके साथ हम अच्छे से इसे पका लेंगे। तो ये देखिए हमारा टमाटर बहुत अच्छे से कुक हो गया है, मसाले भी बहुत अच्छे से भुन गए हैं। अब हम क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पे छोले उबाल के रखे थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसे पाँच से छः मिनट तक और पकाएंगे और यहाँ पे देखिए मिक्स कर लिया है। अब तो फ्रेंड्स, अगर आपको ड्राई छोले खाने हैं कुलचे के साथ तो यहाँ पे ये बिल्कुल रेडी है। थोड़ा सा आप यहाँ पे इमली आप इसमें ऐड कर दें और बिल्कुल मार्केट जैसा छोले बन के रेडी हो जाता है। तो इस तरह से आप इसे बना लें। लेकिन अगर आपको थोड़ी सी ग्रेवी के साथ खाना है तो आप थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दें और इसे हम एक से दो मिनट तक इसी तरह से पका लें। उसके बाद थोड़ा सा मैं यहाँ पे गरम मसाला और धनिया पत्ती ऐड कर दूंगी लास्ट में और ये हमारा कुलचे के साथ छोले खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा पानी अभी दिख रहा है आपको, लेकिन थोड़ा देर बाद ये जब ये ठंडा होगा तो थोड़ा ड्राई हो जाएगा। तो ये यहाँ पे इस तरह से करके मैंने यहाँ पे बना लिए, हमारे छोले बिल्कुल रेडी। अब हम कुलचे की तैयारी कर लेते हैं। कुलचे के लिए हमारा आटा भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। ये एक से डेढ़ घंटे हो गए हैं मुझे इसे रेस्ट पे रखे हुए। अब मैं क्या करूँगी, इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लूँगी। जिस शेप के जैसे आपको जितने बड़े कुलचे चाहिए आप उस साइज़ के यहाँ पे बॉल्स ले सकते हो। थोड़ा सा ड्राई आटा मैं लगा ली हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम इसे बेल लेते हैं। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा कलौंजी और धनिया पत्ती डालकर इसके, इसे मैं बहुत अच्छे से क्या करूँगी, स्प्रेड कर दूँगी और इसे मैं बेल लूँगी। तो ये देखिए हमारे कुलचे बिल्कुल बन के बिल्कुल रेडी हैं। तो फ्रेंड्स कुलचे बहुत पतले नहीं होते हैं, आप थोड़े मोटे ही रखें इसे। तो ये देखिए, और इस तरह से करके मैंने सभी यहाँ पे बना के रेडी कर लिया है। मैं दूसरा भी आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, आप किस तरह से बना सकते हो। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने सभी बना लिए। अब हम क्या करेंगे, इसे हम सेकेंगे। तो सेकने के लिए मैंने यहाँ पे पैन लिया है, आप तवे का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने तवे पर डालकर उसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे चारों ओर थोड़ा सा पानी मैंने एक से दो चम्मच डाल दिया। उसके बाद हम इसे ढक देंगे। ढकने के बाद ये देखिए फ्रेंड्स, नीचे से बहुत अच्छे से सिक जाता है और ऊपर से आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा बबल्स दिख रहे हैं। तो ये इस तरह से करके हम इसे पलट देंगे और बहुत अच्छा सा नीचे से ये सिक गया है, आप देख सकते हो। थोड़ा सा हम इसे दबा देंगे और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा फूला फूला सा हमारा ये कुलचा बन के रेडी होता है। बहुत आसान तरीका है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, आसानी से आप घर पर आप इसे बना सकते हैं बहुत ही हेल्दी तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा कुलचा बनके बिल्कुल रेडी है। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा आप इस घी या बटर आप इसे लगा दें और इंजॉय करें। तो यहाँ पे मैंने हमारे सारे कुलचे बनके रेडी हैं। यहाँ पे मैंने सर्व भी कर लिया है। आप कुलचे देख सकते हो फ्रेंड्स, कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है फ्रेंड्स। ये आटे के कुलचे हैं, बिल्कुल भी आपको नहीं लगेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप बहुत हेल्दी तरीके से आप इसे मैदे से ना बनाकर आप गेहूं के आटे से भी आप कुलचे बनाकर यहाँ पे रेडी कर सकते हैं। और देख सकते हो आप कितना ज़्यादा सॉफ्ट बन के रेडी हुआ है ये। आप अंदर से इसकी जालियाँ भी देख सकते हो, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, आप अंदर का टेक्सचर देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा ये जाली जैसा दिख रहा है। बहुत ही सॉफ्ट हमारा कुलचा बन के रेडी हुआ है। और छोले भी फ्रेंड्स ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बन के रेडी हुए हैं। तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरह से बनाएं और इन्जॉय करें। और अगर आपको मेरी वीडियो, मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care friends.